भैरव की जो मैल है ना, उससे ये Kalia Masan प्रकट हुआ है। शमशान क्रिया में जब चिता जल रही होती है तो वहां पे बैठ के इसकी साधना वो साधक करता है और Kalia Masan को प्रकट करता है। नाइनटीन एटीज़ की बात है, जब बहुत बड़ा एक समागम हुआ था जिसमें जिसमें देश भर के सबसे टॉप मोस्ट साधक और तांत्रिकों को ही इन्विटेशन था। सिद्धि पारदय प्रवेश क्या है कि इन सब की ना एक दुनिया होती है, इनका अपना एक साम्राज्य है जहाँ पे ये रह रहे हैं, इनके घर बार बसे हैं भूतों के भी। हम जा रहे हैं, सुनसान एरिया था, वहाँ पे हाइकिंग करते हुए पहाड़ी इलाका था, थोड़ा सा आगे गए तो मैंने वहाँ पे एक पेड़ के पास टॉयलेट कर दिया। तो वॉशरूम जाके मैं अपना नॉर्मल काम कर रहा था, शीशे में देख रहा था अपने आप को। और उसके बाद मैंने देखा कि मेरा जो अक्स है ना मिरर में, वो एकदम सडनली उसका कलर चेंज हो रहा है और उसकी अक्स की शक्ल चेंज हो रही है। यहाँ से ऐसे प्लास्टर टाइप सा ऐसे क्रैक हो रहा है। मुझे मेरे अक्स में ऐसी ग्रीन स्माइल सी दिखी ऐसे, मतलब उस जिनको वो बुलाता था अपने ऊपर, अपने शरीर पे बुलाता था। भाई साहब उसने ऐसे करा अपने आप को पूरा प्यूरिफाई सेंट वेंट के बाद उसने मतलब उकड़ू फॉल में बैठ गया, ऐसे पैर मोड़कर। थोड़ी देर बाद एकदम से ऐसे गर्दन चला और ढाक करके सामने आया ऐसे। उसके बाद उसने अपनी आंख खोली, आंख के काला हिस्सा नहीं था, आवाज बदल गई उसकी, ऐसे कर रहा मैं ऐसे करके ना सर घुमा रहा था। जो आवाज से वो बोल रहा था, क्यों बुलाया है मुझे यहाँ पे, क्या चाहता है तू। कलुआ मसान का एक फॉर्म होता है जिसमें छोटे बच्चों को पकड़ लिया जाता है। जो छोटे बच्चे होते हैं ना जो मर जाते हैं, और वो बच्चे के अंदर इमेंस पावर होती है। एक तो एक नटखटपना भी है उसके अंदर, इतनी स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि आपको मारने की कैपेसिटी रखता है वो।
नमस्कार और स्वागत है आप सभी का आपके favourite podcast channel super talks में। भाई शुरू करने से पहले एक छोटी सी कंप्लेंट भी है, एक रिक्वेस्ट भी है, एक डिमांड भी है। वो ये है, अगर आप वीडियोस देख रहे हैं और आपको पसंद आ रही है तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाना है और बेल आइकन जरूर दबाना है ताकि कोई भी वीडियो आप मिस ना करें।
बिल्कुल।
और आज हमारा पॉडकास्ट बहुत ही स्पेशल है क्योंकि हमारे साथ जो गेस्ट है, दुनिया की सबसे बड़ी डिबेट है साइंस वर्सेस एस्ट्रोलॉजी की। ये चलती आ रही है, सालों साल से चलती आ रही है, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी में बेसिकली एस्ट्रोलॉजर साइंस को नहीं मानते, साइंटिस्ट बेसिकली एस्ट्रोलॉजी में बिलीव नहीं करते इतना ज़्यादा। लेकिन आज के हमारे गेस्ट बहुत ही यूनिक है और बहुत ही हॉरिफाइंग हॉन्टेड ghost stories के एक्सपीरियंस हमारे साथ लेके आए हैं, क्योंकि वो साइंटिस्ट खुद भी हैं और उन्होंने astrology as their main career choose किया है। तो स्वागत करेंगे डॉक्टर विशाल अरोड़ा जी का। स्वागत है।
नमस्कार राघव, नमस्कार Devesh, thank you very much for calling me.
Thank you sir.
और परमात्मा स्वरूप इस ऑडियंस को भी मेरा नमस्कार।
सर हम बैक स्टेज बात भी कर रहे थे, कैमरा से पहले डिस्कस भी कर रहे थे, और यूजुअली जब हम एस्ट्रोलॉजी के बारे में रिसर्च करते हैं, आर एन डी करते हैं, तो एक ऐसी टर्म जो उठ के आई है जो अभी तक मुझे क्लैरिटी नहीं मिल पाई है, जबकि मैं बहुत डीप रिसर्च कर चुका हूँ, वो है Kalia Masan. ये Kalia Masan क्या होता है सर?
Kalia Masan, तो सबसे पहले तो वर्ड हमने जो यूज़ किया है वो अपने आप में ही एक रूह को कांपने वाली चीज़ है, रूह कपा देने वाली चीज़ है।
ओके,
और मैं इसके बारे में बात करने से पहले या इसके बारे में कुछ भी डिस्कशन करने से पहले एक प्रोटेक्शन लेयर हमें बनानी पड़ेगी और वो
हम्म।
Okay.
बनानी चाहिए। ब्लैक एनर्जीज और काली विद्या को कभी भी हल्के में मत लीजिए। That's is my severe warning, don't take it light. ये हर जगह मौजूद होती हैं, हर जगह सुन भी रही होती हैं और समटाइम्स समहाउ अगर आपने if you are taking it light, मजाक में भी ले लिया, you never know when you are you gonna encounter this. तो पहले हम अपना एक प्रोटेक्शन लेयर बनाएंगे और साथ ही साथ मैं एक podcast में, मैंने एक अपनी podcast में मैंने प्रोटेक्शन लेयर अपने ग्रुप की हमने सबने कर ली, लेकिन ऑडियंस ने बहुत चिल्ला चिल्ला के बोला आप लोगों ने अपनी तो कर ली, हमारी नहीं करी।
हमारी नहीं करी।
<laughs> तो आज अपनी ऑडियंस की भी प्रोटेक्शन करेंगे।
<laughs>
आप लोगों को मैं एक मंत्रा बोल रहा हूँ, जो भी आप जब भी इस podcast को देखें, रात में दिन में जब भी देखें, तो इस मंत्रा को आप लोग जाप कर लेना। मैं एक स्ट्रॉन्गर वर्जन करूंगा आप सबके लिए भी पार ब्रह्म का, और आप लोगों के लिए एक मंत्रा है, ओम नमो भगवते कालिकाय मम रक्षता है मम रक्षता है। आपको सुनने से पहले ये जाप कर लेना है, मन अपने आंखें बंद करके। और हम लोगों के लिए जस्ट एक छोटी सी आंख बंद करें, मैं एक अ, मंत्रा जाप करके हम एक प्रोटेक्शन लेयर बना लेंगे ताकि हमें कोई हार्म ना हो, ना ही हमारी ऑडियंस को भी कोई हार्म होना चाहिए।
हम्म। ठीक।
ओम नमो भगवते नमो नमः।
ओम नमो भगवते नमो नमः।
ठीक है जी, ईश्वर का नाम लेते हैं। त्रिशूल हमारा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट प्रोटेक्शन है और वो जब तक है तब तक कोई चीज़ हमारा बाल बाका नहीं कर सकती। और जिस चीज़ का आपने नाम ले लिया है तो वो तो अपने आप में एक खतरनाक चीज़ है। तो मैं आ, इसके बारे में ऑडियंस को ज़रूर बताऊंगा। Kalia Masan या इसको अलग-अलग नाम से ब्लैक मैजिक के वर्ड में लेते हैं लोग। कच्चा मसान, Kalia Masan या कलुआ मसान भी बोलते हैं, ठीक है। ब्लैक मैजिक में अगर कोई सबसे खतरनाक चीज़ है तो वो ये है। इससे ऊपर चीज़ें अभी, मतलब ये उसकी एक इससे ऊपर भी है श्रेणी में, ये टॉप पे आती है जी।
Kalia Masan.
इसको अगर चला दिया, और इसको चलाया इसलिए जाता है कि मियादी ख़त्म करने के लिए, मतलब इसकी एक लेंथ बांधी जाती है कि आपको इतने टाइम में जिसके ऊपर चलाना है उसकी जो है किसी भी तरीके से that person is finished. 41 days, वैसे 41 डेज सिर्फ लोग बोलते हैं, जो एक्चुअल रियल मैं आपको बता रहा हूँ 108 डेज। 108 डेज में that person will succumb, उसकी लाइफ फिनिश है
मतलब सर बेसिकली ये एक ब्लैक मैजिक का पार्ट है। जैसे हमने जैसे तंत्र विद्या होती है, जैसे अ, लोग अलग अलग प्रैक्टिसेस करते हैं, तो ये एक ऐसा तरीका है जिससे कि जिस पर हुआ वो बचता नहीं है, ये कह रहे हैं।
जी। राइट पर्सन जिसको ये बहुत अच्छे से, जिसने इसको Kalia Masan की सिद्धि कर रखी है, Kalia Masan को साध रखा है और उससे उसकी अस्थि ले रखी है। इसको शमशान में बैठ के साधना करके उस बंदे ने Kalia Masan को प्रकट किया है। इसके लिए बारे में मैंने सुना ये है, बोला ये जाता है, जो जो सिद्ध अभिमंत्रित तांत्रिक हैं वो बताते हैं कि this is one of the form of the एक भैरव की मैल से उतरा है ये।
ये
ओके।
भैरव की जो मैल है ना, उससे ये Kalia Masan प्रकट हुआ है।
हाँ।
और ये शमशान घाट में, जो कि शमशान क्रिया में जब चिता जल रही होती है तो वहाँ पे बैठ के इसकी साधना वो साधक करता है और Kalia Masan को प्रकट करता है। और जिसका दिल कमज़ोर है ना, वो ना करे, ना इसके बारे में कभी सोचे कि मुझे करना है, क्योंकि इसके साथ जो एक्सपीरियंसेस होते हैं उस साधक को, वो बहुत खतरनाक होते हैं। तो उसका गुरु अगर उसके साथ है ना, क्योंकि देखिए कई बार ऐसा होता है लोग बड़ी फैसिनेटिंग हो जाते हैं इन सब चीज़ों में, दे गेट फैसिनेटेड कि यार व्हाट इज़ दिस, करना है करना है, भाई प्लीज़ डोंट, मत करिए। आपका आपका अगर बहुत है, आपके पास कोई गुरु है, उसके साथ गुरु के साथ जाकर साधक साधना करते हैं और वहाँ बैठ के इसको Kalia Masan को प्रकट किया जाता है। चिता की अग्नि से प्रकट होता है ये, कपाल से, और वहाँ पे बवंडर आता है, उस बवंडर में उसे प्रवेश करना होता है और वहाँ से उससे उससे उसकी कोई चीज़ मांगी जाती है, तो उस उससे उसको अस्थि मिलती है Kalia Masan की, और Kalia Masan उसको अपने साक्षात रूप में अस्थि देता है, उसे बांधा जाता है वहाँ पे और वहाँ से वो अपने पास ग्रहण करता है। फिर उसके बाद वो साधक प्रयोग करने लायक हो जाता है दूसरों पे Kalia Masan को।
तो सर जैसे आपने अभी बताया कि इसके एक्सपीरियंसेस भी बड़े खतरनाक होते हैं साधक के लिए, तो किस तरह के एक्सपीरियंस?
देखो, साधक के लिए बहुत भयावह एक्सपीरियंसेस क्या है कि साधना जब भी कोई करी जाती है, वाम मार्गी साधना या तंत्र की ऐसी साधना जो कि अभिचार, देखो अभिचार बहुत डिफरेंट टाइप का है। एक वाम मार्गी है, ठीक है, जिसमें आपको शमशानी क्रिया और बाकी क्रियाओं के साथ करना पड़ता है, और एक थोड़ी सी दूसरी है दक्षिण मार्गी है, जिसमें आपको मंत्रों द्वारा ही मंत्र बताए जाते हैं, वो जाते हैं। तो ये जब शमशान में बैठ के की जाती है तो साधक को जो एक्सपीरियंसेस होते हैं उनका गुरु पहले ही बता देता है, भाई डरना मत, ब्लैक मैजिक जो कर रहा है या जो साधक है उसको सबसे पहले तो अपना भय खत्म करना होता है। भय नहीं होना चाहिए उसको, भय क्योंकि ऐसी चीज़ें, अब जो लोग Karna Pishachini को साधना करते हैं, Karna Pishachini की साधना इतनी इतनी भयानक है कि मतलब उसके लिए तो अगर आप सुन भी लोगे ना Karna Pishachini की साधना कैसे की जाती है, तो वो तो अपने आप में दिल दहलाने वाली है। तो इस साधना में भी साधक को अपने आप को मलिन करना पड़ता है, गंदा करना पड़ता है। फिर उसके बाद उसको सर्टन सामग्रीज है वो ले जाके उसको एक स्पेसिफिक नक्षत्र और एक स्पेसिफिक वे में जाके शमशान में बैठ के ये साधना करनी पड़ती है, जलती हुई चिता के सामने।
ठीक है। और वहाँ बैठ के जब वो साधना करता है और काल Kalia Masan के मंत्रों और उसको बुलावा आह्वान देता है, तो उसको सर्टन एक्सपीरियंसेस होते हैं और वो बताए जाते हैं उसको पहले ही कि भाई ऐसी आकृतियाँ आने लगेंगी, बवंडर बहुत तेज आता है और कानों में इतनी तेज आवाज़ें आती हैं, क्योंकि Kalia Masan अपने आप में बहुत भयानक है, ठीक है। जब वो प्रकट होने वाले होते हैं, जब वो चीज़ें आने वाली होती हैं, आपकी साधना से वो एग्री इनिशिएट होके आते हैं, तो वो चीज़ जब सामने आती है तो कईयों जो दिल के कमज़ोर है वो तो हैंडल नहीं कर सकते। बाकी ठीक है, आपका गुरु आपके साथ है, उनके साथ आप सानिध्य में है तो आप कर सकते हैं। तो लोग जब उसको साध लेते हैं तो फिर उससे वहाँ पर उसकी अग्नि से, चिता की अग्नि से जब वो डालते हैं आहुतियाँ और उनको वो ऑफरिंग्स देते हैं, certain offerings are you know different types जो कि वो हैं, एनिमल ऑफरिंग्स हैं या कई चीज़ें ऐसी हैं जो ऑफरिंग्स देते हैं। वो ऑफरिंग्स लेने के बाद जब वो प्रकट होते हैं तो वो वहाँ पे एक ऐसे वोर्टेक्स का बवंडर चलता है, ब्लैक, ठीक है। अब कोई आप जब सुन रहे हो, जब आप ये सामने देखोगे, क्या आप उसमें एंटर कर पाओगे?
कभी नहीं, सुन के नहीं लग रहा है दूर हो जाओ।
नहीं, सवाल ही नहीं होता।
हाँ, तो वो बवंडर में उसको एंटर करना पड़ता है और उससे Kalia Masan के सामने सरेंडर करना पड़ता है कि भाई मैं अब आपका सरेंडर कर रहा हूँ और मैं आपको आपकी सहायता चाहता हूँ। तो Kalia Masan को प्रसन्न करना है। जब वो प्रसन्न होंगे फिर उसके बाद उनसे उनकी चीज़ मांगी जाती है कि आप अपनी चीज़ हमें देकर जाओ, आप अपनी ऐसा कहते हैं रिजेम्बलेंस जो आपका टोकन ऑफ वो है आप देकर जाओ। तो Kalia Masan जब प्रसन्न होते हैं और साधक पे आशीर्वाद देते हैं तो वो एक अस्थि उसको देकर जाते हैं। वो अस्थि का प्रयोग फिर इस ब्लैक मैजिक क्रिया में वो लोग करते हैं।
तो सर इस प्रोसेस में कितना, इस सिद्धि को प्राप्त करने के लिए कितना समय लग जाता है?
देखिए अलग-अलग है, अलग-अलग गुरु मतलब वो उसके हिसाब से है। कईयों को इसको, कोई इसको एक दिन में भी कर सकता है, ठीक है, और कोई इसको कुछ रातें लगती हैं, स्पेशली अमावस्या की रातों पे या काली dark रातों पे करना पड़ता है।
अच्छा।
तो it depends upon person to person, it depends upon साधक टू साधक कैसे किया जा रहा है।
और सर जैसे आपने बताया कि और भी बड़ी भयानक सिद्धियाँ होती हैं, तो कुछ अगर उनके बारे में आप।
देखिए सिद्धियाँ तो बहुत सारी होती हैं। आ, तंत्र वर्ल्ड में जो सबसे बड़े तांत्रिक हुए या साधक हुए, जिनको मैं, जिनको मेरे को नाम भी बहुत लेते हुए बड़े फक्र होता है, जो भी है वो है निखिलेश्वरानंद जी कहते हैं, और श्रीमाली जी, नारायण दत्त श्रीमाली जी, जोधपुर में बेस्ड, अभी नहीं है हमारे बीच, बट उनसे बड़ा तंत्र नहीं है जो जिनको स-, इतनी विद्याएं और इतनी साधनाएं बड़ी से बड़ी उन्होंने करी हैं। देखो आ, मेरे अभी एक हालिया क्लाइंट भी हैं जो कि, आ, श्रीमाली जी से शक्तिपात जिन्हें मिला हुआ है, शक्ति मिल, और वो साधना भी करते हैं, तो मैं उनसे, वो मेरे क्लाइंट भी हैं अब, तो मैं उनसे बात भी कर रहा था। तो मैंने सुना है, ठीक है, क्योंकि दिस इज़ अराउंड नाइनटीन एटीज़ की बात है, जब बहुत बड़ा एक समागम हुआ था जिसमें बहुत सीक्रेटिव समागम था, ठीक है, जिसमें देश भर के सबसे टॉप मोस्ट साधक और तांत्रिकों को ही इनविटेशन था, ठीक है, और वो बहुत सीक्रेटिव वो था और उसमें कोई और एंट्री कर नहीं सकता था। अगर किसी को कोई भी साधना किसी ने साधा हुआ है, किसी ने किसी की भी साधना कर रखी है, वहीं पर ही उनको एंट्री थी, अदरवाइज किसी और को एंट्री नहीं थी उसके अंदर। वो मैंने डॉक्यूमेंटेड वर्जन भी है उनके शिष्य का, वो मैंने पढ़ा हुआ है पूरा, ठीक है।
हम्म। बताओ ना।
उसके अंदर मैंने कुछ ऐसी ऐसी साधनाएं सुनी जो मैं सुनकर हैरान था कि मतलब मेरे अंदर शुरू से उत्सुकता रही कि ब्लैक वर्ल्ड और एनर्जीज के बारे में, मतलब वो सुनने के बाद मेरे को ऐसा हुआ कि यार ऐसी ऐसी भी चीज़ें होती हैं जो आज के ज़माने में, see the point the point is that when we are too much educated ना, जब अब हम बहुत ज़्यादा एजुकेट हो जाते हैं और हमें हर जगह एआई और अब साइंस दिखने लग जाता है, so we are we tend to not believe all these things.
हम्म।
ये प्रॉब्लम है हम लोगों की, हमारी मानसिकता उसे समझने को मना कर देती है। जब तक आप उसे एक्सपीरियंस नहीं करोगे या जब तक ऐसे लोगों के साथ, इस ब्रह्मांड में ऐसी ऐसी चीज़ें छुपी हुई हैं ना जिसका आप मात्र किणका मात्र जानते हो। जो आप सोचते हो ना कि हम बहुत कुछ जानते हैं, आप मात्र किणक जानते हो, और ऐसी ऐसी शक्तियां, ऐसी ऐसी चीज़ें जिसे साइंस एक्सप्लेन भी नहीं कर सकता, उनके एक्सप्लेनेशन से बाहर है, ठीक है, ठीक है।
आएंगे सर, मैं आपके एक्सपीरियंस पे आएंगे यूएस वाले में।
तो उसमें इसकी सिद्धियां मैंने उसके बारे में जो सुनी, पारदेह प्रवेश सिद्धि।
हाँ, तो इसकी सिद्धियों के बारे में।
पारदेह प्रवेश क्या है? आप अपना शरीर छोड़कर किसी दूसरे शरीर में जाकर एंट्री कर सकते हो।
ये तो सिर्फ मूवीज में देखा, असली में भी हो जाता है।
असली में दिखाया गया है उस तंत्र समागम में, बड़े बड़े तांत्रिकों ने आके अपनी सिद्धियों को पर बताया गया है। संजीवनी विद्या जो कि अब लुप्त हो चुकी है, आज भी ऐसा होगा जिसे आती होगी, आई डोंट नो, कहीं किसी कंदर गुफाओं में ऐसे बहुत से हमारे बैठे हुए हैं। संजीवनी विद्या से उन्होंने मृत शरीर को भी उसमें जागृत करके दिखाया, लेकिन उसके कुछ सर्टन पैरामीटर्स होते हैं। ओके, अरे मैं ऐसी ऐसी बातें कर रहा हूँ जो आप इसको डॉक्यूमेंटेड है, पढ़ लेना, ठीक है।
सर क्या बात कर रहे हो आप?
मैं हवा में बातें नहीं करता आके कि पॉडकास्ट में आया कुछ भी हवा में डाल दिया। चौसठ योगिनियों की साधना तो लोग करते हैं। अगर भाई साहब चौसठ कृत्याएं होती हैं, जो इस इन शब्दों को जानते हैं ना वो जरूर इसको एग्री करेंगे, बाकी लोगों को तो पहली बार ही सुन रहे होंगे ये, ठीक है। तो चौसठ कृत्याएं होती हैं, चौसठ कृत्याएं जिसको आ गई वो तो महाबलशाली है, उसकी तो आप बात छोड़ो। जिसको एक कृत्या भी आती है ना, एक कृत्या भी अगर किसी ने साध ली तो वो आपको ना खड़े खड़े, वो अगर उसने अपनी एक कृत्या एक पहाड़ के टुकड़े पे चढ़ा दी, चकनाचूर कर देगा पत्थर को भी। कृत्या इतनी पावर होती है। ऐसे करते हैं अपना हाथ और यूं बांधते हैं और यूं घुमाते हैं और हाथ में आती है सरसों, और उठा के अगर आपके ऊपर फेंक दी उसने गुस्से में, जिसको कृत्या साध रखी है जिसने, भाई साहब आप उसी समय खत्म हो, बचा नहीं सकता कोई। These are the sadhanas which our people have done and they know.
मतलब कृत्याय से लेकर पारदह प्रवेश, संजीवनी विद्या, उड़ने की क्षमता, अपने शरीर को उठाकर ऊपर ले जाना, ठीक है, और कहीं भी प्रवेश कर जाना, कहीं भी आप जो है यहाँ बैठे हो कहीं पर भी आप दूसरी जगह पहुंच सकते हो, ये चीजें सारी दिखाई, शोकेस की गई थी उस समागम में। और इन सब के होस्ट, इन सब के इतने बड़े बड़े तांत्रिकों के का जो सभापति होता है वो कौन होता है? वो उनसे भी पावरफुल होना चाहिए ना,
बिल्कुल ठीक बात है।
हम्म, हम्म।
क्योंकि इन लोगों को संभालना, क्योंकि सब आपस में सबके अंदर देखिए, जब आपके पास असुरों के पास भी जब ताकत आ जाती है ना, भगवान शिव को प्रसन्न करते हैं, वरदान ले लेते हैं, और जब के जब ताकत आ जाती है तो साथ क्या आता है? दम्भ और गुरूर भी आता है।
हम्म।
तो जिनके पास इतनी सिद्धियां होती हैं तो वो तो फिर थोड़ा तो नेचुरल है ना आना।
हम्म।
तो लेकिन इन सब को दबाने के लिए एक सभापति रखा जाता है, तो वो सभापति कौन थे पता है? नारायण दत्त शर्मा जी, द लिविंग लेजेंड, जो कि अभी भी अगर आप गूगल करेंगे तो वो बहुत थे, अभी कुछ सालों पहले ही उनका देहांत हुआ है।
ओह!
ही वाज द सभापति ऑफ दैट समागम, जो कि उन्होंने खुद भी करके दिखाई ऐसी ऐसी कई चीज़ें। वो पहले साधु थे, उन्होंने बहुत, निखिलेश्वरानंद उनका नाम था, फिर उनके गुरु ने कहा कि नहीं आप जो हैं अपने गृहस्थ में जाइए, तो वो गृहस्थ में आए। बट उनके जो शिष्य हैं, जो उनसे लेके बैठे हुए हैं, जो उन्होंने साधना है, उनकी बहुत सारी बुक्स भी हैं, ठीक है, person wants to read they can read also.
हम्म, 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 हम्म। Sir बड़ा इंटरेस्टिंग लगा सुनने में, मज़ा भी बड़ा आया।
वाह।
<clears throat> बट अब मैं थोड़ा सा जानना चाह रहा हूँ कि अ, क्योंकि आप साइंस से हैं और आप लॉजिक बेस्ड बातें करते हैं, ये भी जैसे आपने बताया एक डॉक्यूमेंट आपने पढ़ा हुआ है, एक अब हमें भी कुछ अगर देखना है कि क्या सही है नहीं है, तो मैं कोई न्यूज़ आर्टिकल पढ़ूंगा तो मैं देखूंगा यार पुष्टि हो गई अगर यहाँ पे आया तो
सुना भी है मैंने, मतलब मैंने किसी के मुंह से सुना भी है, क्योंकि जो जिसने क्या कहते हैं मेरे गुरु के पास जो बंदा था उसने अटेंड भी किया था, मैंने सुना था।
ये चीज़। अच्छा।
फिर लेकिन सुनने पे और फिर मैंने इसको, उन्होंने उनके एक जर्नलिस्ट ने जिसने खुद भी साथ रखा था, उसको बड़ा शौक था, उसने इसको डॉक्यूमेंट किया है, ठीक है, इन सारी चीज़ों को।
हम्म।
It is available, you can read that, that's what I want to say.
Okay, तो सर अब थोड़ा सा ना हम, क्योंकि आप साइंस से हैं और आप सब कुछ लॉजिकली देखते हैं, तो आप साइंटिस्ट भी रहे, तो आपकी लाइफ में ऐसा क्या हो गया कि आप भी ब्लैक मैजिक और इन चीज़ों को मानने लगे? क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है पहले आप भी होंगे यार ये क्या ही है, होता होगा नहीं होता होगा, तो तभी इतना बड़ा चेंज आपकी लाइफ में कैसे आ गया?
मेरा चेंज ऐसे आया कि मैं आ, मेरे साथ एक घटना घटी थी जिसकी वजह से मुझे बिलीव करना ही पड़ा, ठीक है, और बिलीव हो भी गया क्योंकि खुद पे बीतेगी तो ही पता लगता है, ठीक है।
कब की बात है?
This is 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 around two thousand eleven, ठीक है, मतलब तेईस एक साल पुरानी चीज़ है।
ओके।
तब मैं ज्योतिष में I was I have started my journey, मतलब तीन चार साल हुए थे, मैं अपने गुरु के साथ प्रैक्टिस कर रहा था। मैं उस समय यूएस में था।
ओके।
अब्रॉड में था और मैं अपनी कंपनी की तरफ से प्रोजेक्ट में था, तो वहाँ पे मेरे साथ ये एक्सपीरियंसेस हुआ था। तो मैं अम, अ, पहले ब्लैक एनर्जीज और ब्लैक मैजिक पर मैं इतना, क्योंकि मुझे था नहीं कि यार ठीक है होता होगा, बट जब चीज़ मैंने नहीं देखी तो मुझको क्या पता ना, मैंने बोलते रहते हो आप देखा तो नहीं है, और ना ही
मैं भूत देखा नहीं है तो मैं
साइंस
हमारे आम, आमने सामने हम किसी को ऐसे नाचता हुआ देखते हैं उल्टा सीधा जो जैसा दिखाते हैं फिल्मों में।
हम्म।
ठीक बात।
ठीक है, एस्ट्रोलॉजी पे पूरा यकीन था, एस्ट्रोलॉजी पढ़ रहे थे, समझ भी आ रही थी, दो तीन चार साल हुए थे अभी स्टडी करते हुए, मेरी बहुत अच्छी अच्छी स्टडीज़ मेरे गुरु के साथ चल रही थी। तो वहाँ पे हाइकिंग वाइकिंग का बहुत शौक होता है यूएस में, ठीक है। मैं मेरे मेरा जो टीममेट्स थे उन्होंने कहा हाइकिंग चलते हैं, गोरे थे। मैंने कहा ठीक है भाई हाइकिंग ट्रेलिंग करनी है तो चलो। मेरा मन नहीं था, हम इंडियंस को कहाँ शौक होता है कहाँ जाके वो करने का,
हमें तो खाने पीने का है, बस
हाँ।
बस म्यूजियम जाने का भी नहीं होता मन हमारा तो, लेकिन
घुमा लो। हाँ।
सही बात है।
उनको तो यही है सुनसान जगह चले जाओ, सुनसान जगह में वहाँ एक तंबू लगाओ, टेंट लगाओ, या कोई गेस्ट हाउस होता है पास तो वो गेस्ट हाउस के पास ही आप अपने टेंट्स वगैरह लगा लो and you just put a fire और ग्रिलिंग करो और बियर पियो, एंजॉय करो और थोड़ा सा नेचर वॉक करके आओ।
चिल करो।
This is what they want, they wanted do.
ट्रू।
मुझे बहुत कहा कि आप देखो सीनियर्स हैं, मानना पड़ता है यार, नौकरी का सवाल है। मैंने कहा चलो भाई चलते हैं तुम्हारे साथ, ये भी देख लेते हैं क्या क्या होता है इसमें। गया, अनबने मन से गया, वहाँ गया, वहाँ एक नियरेस्ट मतलब रेस्ट हाउस के पास थोड़ी दूरी पे हमने अपना, उन्होंने टेंट वेंट लगवा लिया और वो सब कर लिया। तो मैं वहाँ पे ठंड का भी समय था और वो थोड़ा सा हिली एरिया भी है, और मेरे को वहाँ पे बस उन्होंने कहा कि चलो यार रात को चलते हैं, एक हाइकिंग करते हैं। गोरा थे दो, एक अट्टा कट्टा था, गन्स वन्स तो होती हैं वहाँ, कल्चर है तो।
हम्म गन कल्चर।
तो मैंने कहा भाई मैं तो नहीं जाता भाई इतने रात वात, हम हमें आदत ना है ये सब जाने की इतने। कह रहे नहीं no not a problem man, चलते हैं यार, what what's an issue, see I have gun also,
हम्म।
हम्म।
कुछ होगा तो देख लेंगे, there is nothing not to worry, we go. मैंने कहा चल भाई इंसिस्ट कर रहा है तो चलते हैं। और वो हमारा मेरा एक्चुअली <laughs> मैनेजर भी था, सीनियर मैनेजर था, तो मैंने कहा चलो भाई चलते हैं। So I went with them, ठीक है। वहाँ पे हम जा रहे हैं, सुनसान एरिया था, वहाँ पे हाइकिंग करते हुए पहाड़ी इलाका था, थोड़ा सा आगे गए तो मुझे वहाँ पे यूरिन करने का हुआ कि मुझे यार आ रहा है टॉयलेट करना है, तो मैंने वहाँ पे एक पेड़ के पास जो है टॉयलेट कर दिया। बस यही किया मैंने, यही गलती थी सबसे बड़ी मेरी ज़िंदगी की उस समय। वहाँ पे करने के बाद मैं जब आगे बढ़ा तो मेरा अनईजीनेस स्टार्ट हो गई, ठीक है। अब अनईजीनेस धीरे धीरे बढ़ने लगी, कुछ ही ये मतलब इंस्टेंट सी एक्सपीरियंसेस था।
हम्म।
तो अनईजीनेस बढ़ने लगी, परेशानी होने लगी, जैसे वॉमिट सा फील नहीं हो रहा होता है, मतलब आप अनकंफर्टेबल हो, you are not feeling well. तो पहले मुझे लगा कि यार क्योंकि अपने को इतनी आदत नहीं होती है चलने फिरने की और ना ही हमको शौक होता है ये सब चीज़ें की, तो ये सब कर रहे हैं तो मेरे को, मैं इसलिए अनईजी हो रहा हूँ। तो मैंने उसको बोला यार I I don't just want to go ahead, मेरा बस हो गया। कह रहा नहीं नहीं यार अभी तो स्टार्ट ही किया है, अभी तो और आगे जाना है। मैंने कहा but I am not feeling well, so I want to go back.
तो उसमें से जो हमारे ग्रुप में से एक बंदा मेरे साथ हो लिया कि चल यार वापस चल लेते हैं, कोई बात नहीं, तू अनईजी हो रहा है। तो मैं वापस आ गया और मेरे को वापस आके मैं अपने रेस्ट करा। तो टेंट्स तो लगे थे, थोड़ी दूर पे गेस्ट हाउस भी था, तो कार से जा सकते थे। तो मैं वहाँ चला गया। वहाँ जाके मैं अपना आराम से बैठा, चिल किया। मुझे लगा कि यार ठीक है, अब थोड़ा सा बेटर है, पानी वानी पिया। मैं मेरी अनईजीनेस ना फिर भी बढ़ रही थी धीरे धीरे। वो एक डिफरेंट एक्सपीरियंस हो रहा था, जो कि मतलब ऐसा नहीं है कि आपको वो लगता है कि आप बीमार हो, ठीक है, वो एक डिफरेंट सा एक्सपीरियंस था। मतलब ऐसा लग रहा था बीच बीच में ऐसे होता था कि मेरा चक्कर सा आता है या बीच बीच में ऐसे अनईजी सा होता है। मैंने कहा यार ठीक है यार, तबीयत ख़राब हो रही है, मे बी ठंड लग रही होगी, कुछ ठंड लग गई होगी, कुछ होगा, जैसा हम सोचते हैं आम टाइम पे।
ठीक बात।
मैंने बस, मैं वॉशरूम गया, मैंने कहा यार चल वॉशरूम जाते हैं। तो वॉशरूम जाके मैं अपना नॉर्मल कॉम कर रहा था, शीशे में देख रहा था अपने आप को, एज ए कैजुअल था। सडनली मेरे को मेरे सामने से ना ऐसे वुश करके शीशे के आगे से निकली चीज़, ठीक है, एकदम से जैसे होता है। मेरा एकदम देखा यार क्या चीज़ है, क्या निकला। मुझे लगा वहम है यार, कुछ तो ऐसा हुआ होगा।
हम्म।
कभी कभी यकीन, क्योंकि इतनी जल्दी तो होता नहीं है। उसके बाद मैंने इधर उधर देखा, मैं गौर से फिर शीशे पे देख रहा था, एक छोटा सा वो रोशनदान टाइप सा ना, वो ग्रिल्ड, वो खुला हुआ था, बस ऐसे ओपन था। तो ऐसे खुश हुआ। उसके बाद मैं शीशे में देख रहा हूँ, फिर मैं करता रहा, मैंने कहा इग्नोर किया, कुछ नहीं। थोड़ी बहुत ना जैसे पर्दा वर्दा हिलने लगा, वहाँ पे लगा हुआ एक कर्टन सा था, वो हिलने लगा।
अच्छा।
और उसके बाद मैंने देखा कि मेरा जो अक्स है ना मिरर में, मैं नहीं मिरर में, वो एकदम सडनली उसका कलर चेंज हो रहा है और उसकी अक्स की शक्ल चेंज हो रही है। यहाँ से ऐसे प्लास्टर टाइप सा ऐसे क्रैक हो रहा है, त्रेड़े पड़ रही है, ऐसे निकल रहा है। जब मैंने ये देखा ना तो मेरे हाथ से कंघी तो उसी समय छूटी और मैंने पकड़ा अपना फेस और ऐसे ऐसे करके देखा, मैं भाई हुआ क्या है, देखूं तो सही कि मतलब मेरे नहीं हो रहा था, वो मिरर में हो रहा था, जो भी हो रहा था सामने एकदम से हुआ।
हम्म।
और एक ऐसी मतलब मुझे मेरे अक्स में ऐसी ग्रिन स्माइल सी दिखी, ऐसे मतलब कोई भया हुआ ऐसी चीज। आपको जो एहसास हो रहा है ना अभी <laughs> कुछ और ठीक है दिविज, ठीक है, ग्रिन स्माइल मतलब एक शैतानी हंसी।
भाई साहब। ग्रीन स्माइल दिख रहे थे आप।
हम्म, आपको जो हो रहा है ना, मैं वो फील कर रहा था। मैं अभी भी जब करता हूँ ना, जब भी ये बात करता हूँ तो मेरे ना रोंगटे से खड़े होते हैं। मेरे तो कंघी तो क्या छोड़ो, मैं तो उस समय हाथ पैर फूल गए। मैंने कहा भाई साहब कुछ तो गड़बड़ हो गई है। मेरे उसके बाद इंस्टेंटेनियस रिजल्ट आने लगे। मैंने तो वहाँ से भागा फटाफट, वहाँ के बैठा रूम में, और उसके बाद मैं मतलब सोच रहा हूँ कि भाई कुछ तो गड़बड़ हो गई उस्ताद, कहीं तो फंस गया हूँ मैं गलत। मेरे हाथ ना ऐसे स्टिफ स्टिफनेस सी होने लगी, ठीक है, स्टिफनेस आने लगी बॉडी में धीरे धीरे चीज़ों में। मैंने कहा ये कोई मेडिकल इशू नहीं लग रहा है, मेडिकल इशू ऐसा नहीं होता एकदम। फिर भी मैंने अपने आप को संभाला, मैंने कहा यार क्या करे, कुछ अब समझ सब बाहर है। तो मैंने अपने, अब एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट तो हमें देखना आता ही है थोड़ा बहुत, मैं अब एस्ट्रोलॉजी तो आपको एक रेफरेंस देगी, लेकिन आप जो फील कर रहे हो, जो चीज़ को, एनर्जी को, वो एस्ट्रोलॉजी से कुछ करा नहीं जा सकता ना। You need someone to help you to come out of it, तो वो नहीं हो सकता था उस समय।
Right.
तो चीज़ों को मैंने थोड़ा सा संभाला, मेरे मन में आया कि चल यार हो सकता है अभी भी मैं एक बार को अपने ऊपर डाउट कर रहा था कि मे बी मेरी कुछ वहम है या मैं कुछ हो गया है, but deep in the hearts, क्योंकि थोड़ा बहुत मैंने सुना था अपने गुरुजी से, तो वो समझ में आ रही थी कि कुछ हो गया गड़बड़। बाहर आया बहरहाल, और डिनर वगैरह करने के लिए, तो डिनर पे वो टीममेट्स भी थे सारे बैठे हुए थे। मेरा ना हाथ शिविर कर रहा था खाने के वक्त, तो ऐसी जैसे आप बैठे हो, तो मेरे वहाँ पे एक फ्रेंड बैठा था बहुत अच्छा, वो मैक्सिकन था, तो वो मेरे वॉच कर रहा था, क्या what happened, are you okay?
अच्छा।
मैंने कहा नो आई एम फाइन। कह रहा no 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 you are, वो मुझे बड़ी देर से वॉच कर रहा था, अभी मुझे उसके बारे में मालूम नहीं था क्या है, वो वॉच कर रहा था। No no there is something wrong with you, can it can I call a doctor? मैं कहा नहीं नहीं यार डॉक्टर वॉक्टर क्या, मैंने मन में सोचा था, मैं कहा भाई जो मेरे साथ हुआ मैं किसको क्या बताऊँ, बताऊँगा पता नहीं ये मुझे पागल ना समझ लें, नौकरी वोकरी और चली जाए, सोचे यार मेंटल एब्रेशन हो गया इसको तो कोई, अरे यार मतलब आप you can not tell everybody ना what you are.
हम्म हम्म हम्म। थे भी ऑफिस की लगभग सब हो ही जाता।
ऑब्वियसली।
खाने लगा तो वो मुझे देख रहा, मेरे से खाना भी नहीं खाया गया, मैं आधा जितना खाया गया खाया गया, मैं उसको छोड़कर जा रहा था, क्योंकि मेरे अंदर चीज़ें जो है ना कुलबुला रही थी। मैं ऐसे लग रहा था कि कोई सम सर्टन एंटिटी मेरे अंदर फोर्स लगा रही है, ठीक है, मेरे ऊपर काबू पाने के लिए। बट क्योंकि मैं थोड़ा सा उस समय क्योंकि अपने गुरु के साथ अटैच था, तो मैं मंत्र जाप वगैरह करता था, तो वो फोर्स होगी जो मुझे बचा रही होगी कि मेरे ऊपर इतना ज़्यादा सिवियर अटैक नहीं आ रहा था, बट चीज़ें कंट्रोल से बाहर जा रही थी। तब उसने मुझे कहा भाई कम विद मी, कुछ तो है गड़बड़, I can see that and I can imagine, I can understand you well, you come with me. बस उसने मुझे लिया, मेरे साथ लेकर गया मुझे दूर। कहता हाँ,
ये मैक्सिकन लेके गया, मैक्सिकन जो दोस्त।
हम्म।
कहता बता भाई क्या हो गया, तू ठीक नहीं है। मैं अब सोचा, मैंने कहा यार वो मेरा अच्छा फ्रेंड था, बातचीत पहले भी होती थी। मैंने कहा भाई देख, मैं अगर बताऊंगा ना तो यू विल नॉट बिलीव. कह रहा only I am the person who will believe, तू बता मुझे क्या हुआ है, तेरे साथ कुछ वियर्ड एक्सपीरियंस हुआ है।
हम्म।
तो मुझे उस समय नहीं मालूम था कि ये जानता है चीज़ों के बारे में, वो मुझे बाद में पता लगा था। तो मैंने उसको कहा ऐसे ऐसे भाई मेरे साथ हो रहा है, अब मुझे नहीं पता ये क्या हो रहा है। कहता है तूने क्या किया, कहाँ गया था? मैंने कहा ऐसे ही गया था इन लोगों के साथ, नाम मैं, मैं इन लोगों के साथ गया था, तो वहाँ पे मैं रास्ते में, तो कहता है कुछ किया था रास्ते में? मैंने कहा कुछ नहीं, कुछ नहीं किया, आया और आ गया, रास्ते में ऐसे होने लगा, मेरी तबीयत खराब हुई, मैं आ गया। कहा नहीं कुछ तो किया है, याद कर।
फिर मेरे को याद आया, मैंने उसको ये बोला, मैंने कहा भाई पेशाब किया है बस, यूरिन किया है और क्या किया है, एक जगह पे यूरिन किया और आ गया बस। कह रहा यही तो गड़बड़ कर दी। और उसने मुझे जो लाइन बोली ना, मेरे उस समय तो जिन दिन दुनिया हिल गई। पोपटलाल बोलता ना दुनिया हिला दूंगा, <laughs> मेरी दुनिया उसने हिला दी बोल के।
हाँ।
कह रहा you have entered their world, now you they owe you.
They owe you.
हाँ, मतलब तूने उनकी दुनिया में कदम रख दिया है, अब तू उनका है। मैं कहा क्या बोल रहा भाई, किसका हूँ मैं, क्या
<laughs> क्या बोल रहा है भाई, ये क्या है?
किसका हो गया मैं? मैं तो मैं अपना ही हूँ भाई।
<laughs>
<laughs> मुझे मेरी बीवी बच्चे याद आ रहे थे, <laughs> मेरा बेटा था बस एक उस समय, <laughs> वाइफ मेरी अपने घर पे थी, हम जा रहते थे।
My God भाई साहब।
तो मैंने कहा भाई मेरे तो मतलब सुन्न हो गया था मैं उस समय।
हम्म।
मैं कहा किसकी दुनिया? कह रहा है see there are certain areas जो कि एक प्री डिफाइंड होते हैं ब्लैक एनर्जीज और इन एनर्जीज की, वूडू एनर्जीज की। तो उस एनर्जी एरिया में तुम दाखिल हुए हो और तूने वहाँ पे जो पी किया है ना, वो पी से तूने वहाँ पे उनको जो है उनकी अटेंशन को, उनकी चीज़ों को, उनकी। फिर उसने मुझे बताया भाई, बाद में मुझे पता लगा, मैं आपको अभी यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ कि इन सब की ना एक दुनिया होती है, इनका अपना एक साम्राज्य है जहाँ पे ये रह रहे हैं, इनके घर बार बसे हैं, भूतों के भी, जिनों के भी, चीज़ों की भी, एनर्जीज की भी। कह रहा तूने उनकी दुनिया में एंटर कर दिया है। और एक्चुअली में ना मैं डीओ लगा के गया था साथ में, ये भी था, डीओ वीओ भी लगा के गया था, मुझे उस समय याद नहीं था। मैंने कहा भाई अब मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया, किसी को भी उंगली नहीं करी, ये किसकी दुनिया में? कह रहा बस you have now, they are now possessed, they will start possessing you and soon will be, they will be taking you.
हम्म।
आ भाई भाई तू बचा ले, क्या करना है मेरे को नहीं समझ, अब मैं करूँ क्या, अब तो हो गया जो हो गया, अब करना क्या है ये बता।
भाई they will be taking you.
कहता don't worry, I know someone who will help you, ठीक है। तो उसने जो है मेरे को वहां से हम निकले, जब कह रहा कुछ नहीं, बस उसने मेरे को बताया कि भाई तू बच जाएगा, हेल्प कर दो, करा दूंगा मैं तेरी, बच जाना चाहिए तू, ये भी नहीं बोला उस समय, कह रहा देख लेंगे यार, कोई टेंशन ना ले। मैं कहा टेंशन ना ले यहाँ तो। और उसके बाद भी मेरे साथ वो चीज़ें जो हैं वो हो रही थी। मैंने बस अपने गुरुजी से बात करी, उन्होंने कहा बेटा तू वहाँ पे बहुत दूर है, यहाँ पे मैं कर नहीं पाएंगे, लेकिन यहाँ से हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। और मेरे को कुछ मंत्र जो थे मैंने जाप वाप करे अपने, ठीक है। वो मुझे लेकर गया। फिर जब हम वहाँ पहुँचे तो मैं उसके साथ उसके उस गुरु कह लो, उसके स्पेल कास्टर कह लो, उसका मास्टर कह लो, वो उसका मास्टर था, वो जो मुझे लेकर गया वहाँ पे। वहाँ पे जाके वो एक झोपड़ी टाइप सी थी, लेकिन बाहर भाई साहब गाड़ियाँ खड़ी थी, मर्सिडीज, मजेराटी और ये सब चीज़ें खड़ी थी उसके घर के बाहर। वो एक्चुअली में क्लाइंट्स आए हुए थे बड़े-बड़े उसके पास, उसके उस पे।
अच्छा।
तो पहले तो देख के मैंने कहा भाई कौन, मतलब एक सुनसान एरिया में बनी हुई थी, रैंच टाइप सा एरिया होते हैं वो, वहाँ पे बनी हुई थी। और मैंने कहा यार ये तो देखने में भी डरावनी सी लग रही है, बड़ी हॉन्टेड सा प्लेस लग रहा है। कह रहा कम कम ऑन, बाहर बैठे थोड़ी देर, अंदर चीखों की आवाज़, ठीक है। जो लोग आए हुए थे वो अपने एक, एक बंदा अपनी बेटी बेटी को लाया हुआ था और एग्जॉर्सिज्म हो रखा था उसके ऊपर, वो उसको हटाने के लिए तो चीखों की आवाज़, मेरी खुद निकली जाए हवा। मैंने कहा मैं खुद परेशान अंदर से मेरी, क्योंकि मेरे साथ भी हो रहा था हरकतें। बैठे रहे, उन्हें बिठाया थोड़ी देर, फिर मैं उस बंदे से मिला जाके अंदर। क्या वो बंदा था एक मास्टर स्पेल कास्टर कह लो, वो थोड़ा एजेड सा था, मिडिल एजेस का था, फोर्टी फाइव फिफ्टीज़ का होगा, ऐसे बिखरे बिखरे से बाल थे, वाइट कलर के लंबे बाल थे उसके, and he was wearing certain वो मालाज और वो सब चीज़ें पहन के बैठा था।
हम्म।
इंडियन इंडियन था?
नहीं इंडियन नहीं था, वो मैक्सिकन ही था वो भी, उसने पहनी हुई थी चीज़ें।
अच्छा मैक्सिकन। अच्छा।
और वो अपने ऐसे ही ना एक, अ, मुझे उसने देखा पहले तो बैठ के, फिर कहता ओके कम विद मी, तो वो मैं अपने रूम में लेके गया मुझे, तो कहता है yes I know what why you have come, क्यों आया तो मुझे पता है। मैंने कहा पता है तो भाई, पहले मुझे लगा कि यार दो ढकोसलेबाजी होगी कहीं, मैं ये मुझे पैसे वैसे के चक्कर में फंसाने की गेम है, पैसे मांगेंगे और आप, आप बैठे भी यूएस में हो तो डॉलर्स में खर्चा होना है, ठीक है। तो फंस तो फंस तो बंदे के दिमाग में यही आता है ना, उल्टी बात ही आती है। जैसे देखो ऑडियंस भी जब सुनती है तो पहले उनकी खोपड़ी उल्टी ही चलती है कमेंटबाजियों में, तो आप चीज़ जब देख रहे होते हो ना आपको यकीन नहीं हो रहा होता। तो उसने बोला कि ऐसे भाई तेरे को पकड़ लिया गया है जिन ने, ठीक है। उसने जिनी वर्ड यूज़ किया, मैं आपको एक्सप्लेनेशन हिंदी में दे रहा हूँ कि भाई तेरे को ऐसे पावरफुल एंटिटी ने तेरे को जकड़ लिया है, अब वो तेरे पर कब्जा जमा रही है और अब वो तेरे को अपने साथ ले जाएंगे अपनी दुनिया में। मैंने कहा भाई ले जाएंगे नहीं, मैं ले जाएंगे ले जाएंगे सारे बोले जा रहे हो, मुझे नहीं
सारे बोल रहे हैं।
हाँ भाई, हाँ।
जाना कहीं, मेरे को भाई बचाने वाला काम करो, बताओ करना क्या है, ठीक है। और ये बताओ हाउ मच मनी, कह रहा did I ask you about money, ठीक है, बचना है बचाने का काम करना है, कह रहा don't worry relax. But Raghav ये चीज़ था कि जो चीज़ मेरे साथ घट रही थी ना, वो उसके उस एरिया में आके ना, उस कमरे में आके वो चीज़ मेरी ना सर्टन रिलैक्स हो गई।
हम्म।
उसकी ऑरा और एनर्जी इतनी स्ट्रांग थी उस एरिया की, ऐसे धुआं उठ-, धुएं से उसने कुछ वो चीज़ें लगा रखी थी, काफ़ी चीज़ें उसने, मतलब दिखने में थोड़ी सी आपको डिस्टर्बिंग
प्रोटेक्टेड जगह होगी।
हम्म।
लगेगी, बट वो प्रोटेक्टेड शील्ड्स इतनी थी कि उसके अंदर आके जो मेरी हरकतें थी वो काम डाउन हो गई थी, मैं थोड़ा सा रिलैक्स हो गया था।
हम्म।
तो मुझे फर्स्ट तो फील यही अच्छा आया कि यार एटलीस्ट मेरे अंदर से
कुछ तो हुआ।
रिलैक्सेशन है।
जो रिलैक्सेशन आई है, मतलब ये कुछ सही जगह ही आया हूँ मैं, मैं गलत जगह नहीं आया।
हाँ।
तो उसने मुझे पहले रिलैक्स किया, उसने मुझे करा कि भाई ठीक है कोई बात नहीं, तेरा ट्रीटमेंट, मैंने कहा क्या ट्रीटमेंट करना है, ट्रीटमेंट करो, मुझे इस बुजुर्गी से निकालो जो भी है भाई, ख़त्म करो इसको। कहता ठीक है मैं अपनी पूरी पावर्स के साथ इसको करूँगा। तो वो he was a voodoo expert basically.
Okay.
ओके।
उसको वहाँ पे क्या कहते हैं, वहाँ पे बोलते हैं आर्टिस्ट।
वहाँ पे वो लोग ऐसे नहीं बोलते तांत्रिक, वहाँ पे लोग आर्टिस्ट बोलते हैं। ब्लैक मैजिक आर्टिस्ट था वो, ठीक है, जो वूडू प्रैक्टिस करते थे वो।
जो वूडू करते हैं। ओके।
तो उसने वो वूडू की अपनी पावर्स से और अपनी उससे उसने मेरे को वहाँ पे सबसे पहले उसका एक ना मैट सा था जिस पे बहुत सारी चीज़ें थी, तो उस पे उसने मुझे लिटाया, कुछ जड़ी बूटियाँ वड़ी बूटियाँ उसने मेरे आसपास डाली, मेरे ऊपर डाली। मेरा पहले तो उसने ऐसे करके उसके ऊपर पूरा झाड़ा टाइप नहीं होता, वो
हम्म।
हुँ, हुँ।
उसके पास एक बंडल सा था, वो उसने पूरा झाड़ा किया। फिर कोई चीज़ें कई कई चीज़ें लाया उसने ऐसे ऐसे करके मेरे ऊपर चढ़की करकी, मेरे ऊपर कोई अम, अभिमंत्रित वाटर भी था, वो भी टाइप्स उसने छिड़का। ये सब करने के बाद उसने ना फिर मेरा मुंह ढक दिया, ठीक है। फिर मेरे ऊपर उसने मुंह के ऊपर कपड़ा डाल दिया। फिर उसने मेरे छाती पे कुछ चीज़ें रखी, उसे करने के बाद एंड ही स्टार्टेड चैंटिंग। और उसके बाद जो है वो साथ साथ करता भी जा रहा था। जब वो ऐसे करता था ना मेरे ऊपर से, तो मुझे वो ऐसे लगता था कि कुछ सरक के निकला मेरे अंदर से।
ओह
इमेजिन, मतलब आपको महसूस हो रहा है कि आपके अंदर से कुछ जा रहा है।
my God.
हुँ।
तो वो जब ऐसे करता था ना, स्ट्रॉन्ग, बीच में पुश स्ट्रॉन्ग होता था, बीच में पुश लाइट होता था। तो जैसे किसी को मना रहे होते हैं ना, भाई नहीं मानेगा तो डंडा ज्यादा तेज मारो, तो पुश स्ट्रॉन्ग और लाइट से ऐसे लगता था कोई चीज छूट
हम्म।
हुँ।
गई, मेरी निकली, मेरे को किसी ने छोड़ दिया। तो जब उसने फाइनल मेरे पूरे उससे करा ना, तो मेरे को ऐसे लगा कि मेरे अंदर से कुछ गया है, ठीक है।
हुँ।
फाइनली उसने मेरे पास से कपड़ा उठाया। जब उसने मुझे उठा के बिठाया ना, तो मेरा ना घूम गया सर, मतलब ऐसे लग रहा था वाइब्रेटिंग सा।
अच्छा।
कह रहा डोंट वरी, उसने मुझे पकड़ के थामे रखा हाथ से, कह रहा don't worry it will settle down soon. अब मेरे को इतना यकीन हो गया था कि यार मैं सही बंदे के हाथ में हूँ, ये है तो कुछ नहीं है, सही है। तो उसने मुझे थोड़ी देर, मैं फिर मेरी कॉन्शियस रिगेन हुई, मेरे को समझ में आया कि ठीक है, और सब कुछ हटा, तो मेरे को थोड़ा सा बहुत अच्छा फील हुआ, मतलब मेरे साथ जो दिक्कतें हो रही थी वो नहीं थी।
हुँ।
तो उसके बाद देन ही बिकेम, वो सब कुछ पीने के लिए लाया मेरे लिए कि यार आप ये पी लो, ये पीने से आप थोड़ा सा और ज़्यादा एनर्जेटिक फील करो, क्योंकि उस समय ना जब ऐसी चीज़ें हो जाती है ना, आपकी बॉडी बहुत वीक होती है,
हुँ।
एनर्जी ड्रेन हो जाती है सारी वो।
हाँ, तो आपकी शरीर से ना एनर्जी ड्रेन हो जाती है, आपके अंदर बचता नहीं है इतनी चीज़ें।
हुँ।
तो मैं बहुत वीक फील कर रहा था, उसने मुझे वो पिलाया। और ये कोई भी चीज़ ना मनगढ़ंत नहीं बता रहा मैं, जो हुआ है वो बता रहा हूँ।
हुँ।
पिया मैंने, आ, कोई ऐसा नहीं था कि पीने में कुछ बहुत सारी, मतलब एक जैसे हम ग्रीन टी वीन टी पीते हैं यार, उसी टाइप की चीज़ थी जड़ी बूटियों की, कोई बहुत ज़्यादा ऐसा भी नहीं था।
हुँ।
पी लिया मैंने, पीने के बाद ना सडनली मेरे बॉडी के अंदर थोड़ी सी एनर्जी और ताकत सी आई, I am feel felt better.
हुँ। हुँ, हुँ।
उसने मुझे कहा जाके बैठ जा थोड़ी देर यहाँ पे, एक उसने लोबान या धुआं टाइप से लगा दिया, कह रहा है इसके अंदर इसके पास बैठ जा, इसकी फ्यूम्स को लेना है।
ओके।
तो मैंने वो फ्यूम्स वगैरह ली, सब कुछ लिया थोड़ी देर, कह रहा now sit down, I will come after some time.
बैठा रहा मैं थोड़ी देर वहाँ, बैठा रहा बैठा रहा बैठा रहा, मेरे को काफ़ी कुछ बेटर हुआ। मैं कहा I am now better, I am fine now, can I go?
हुँ। हुँ।
कह रहा बेटा चला जाइयो, बट मैं तुझे बता रहा हूँ कि कुछ समय तुझे, उसने मुझे कुछ इंस्ट्रक्शंस दी कि भाई ऐसे नॉनवेज मत खाना ये वो तब, ठीक है, तो ये मत करना, ऐसे मत करना।
अच्छा।
और साथ में उसने मुझे कुछ पुड़िया वुड़िया भी दी कि भाई ये लेता रही हो। मैंने कहा ओके। मैंने उसको बोला, मैंने कहा भाई थैंक यू वेरी मच. तो मनी के लिए मैं उसको ऑफर किया, वो कहता है सी मनी का मुझे कोई इशू नहीं है, मनी मेरे पास बहुत है, बट स्टिल कभी भी एनर्जी एक्सचेंज दिए बिना जाना नहीं चाहिए।
हम्म।
तो मैंने फिर भी अपनी तरफ से, उसने मुझे कहा कि कुछ गरीब बच्चे वगैरह है, कुछ यहाँ पे है जो नीडी हैं, उनकी हेल्प कर दे जो तू कर सकता है।
हुँ।
तो मैंने कहा यार ठीक है मैं वो कर दूंगा। मैंने उसको भी पैसे पकड़ाए, उसके भी, उसके मैंने, उसने वो खुद नहीं पकड़ता था, उसने एक बॉक्स सा था, मैंने उस बॉक्स में भी डाले, मैंने उसने जो कहा मैंने वो भी किया।
हुँ।
तो मैं उसके लिए बहुत थैंकफुल और ग्रेटफुल हुआ। उसके बाद मैं वापस आया तो मुझे लगा भाई कहीं यहीं पे टेम्परेरी इफेक्ट है, बाहर आके फिर मेरे झड़ ले कोई।
हाँ, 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 हाँ।
<laughs> तो उसके बाद ना मैं शीशे में ना बहुत दिन तो अपने आप को देखता ही रहा कि यार फिर तो रेट तो नहीं बढ़ रही, फिर कुछ तो नहीं हो रहा। बट उसके बाद everything was fine, I was you know, उसने, उसने मुझे बचा लिया था। भगवान का बहुत बहुत शुक्र है कि मैं उस चीज़ से बच गया, वरना तो मेरी कहानी तो खत्म थी, ठीक है। तो इस चीज़ को मैं आपको आज के टर्म्स में बता रहा हूँ, वो वूडू था टोटल।
हुँ।
वूडू से उसने मुझे बचाया। और वूडू के ऊपर फिर मेरे, जब मेरा ये एक्सपीरियंस हुआ ना, फिर मैंने कहा कि यार अब तो उतरना पड़ेगा इसमें, क्योंकि कीड़ा तो था, रिसर्चर था मैं, वैसे ही साइंटिस्ट था, रिसर्चेस बहुत करनी है, आए दिन करनी है।
हम्म।
तो मैंने कहा यार उतरना है अब तो, देखना है इसमें जाके।
हुँ।
और एक बचपन के भी मेरे इंसिडेंट्स थे, मैं अभी बताऊंगा अगर आप लोग है टाइम तो शेयर करूंगा।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
प्लीज़।
तो फिर मैं इसमें उतरा और फिर मैंने इस पे, मैंने उसी मैक्सिकन को पकड़ा, मैं कहा भाई अब तू मुझे इस दुनिया को से वाकिफ करा थोड़ा, क्योंकि वो उसका वो था, चेला था।
परिचित करा। हुँ। अच्छा।
ये जब आप सब प्रोसीजर कर रहे थे वहाँ पे, जब आपके अंदर से एंटिटी निकाली जा रही थी, तो ऐसे, क्योंकि वो तो बिल्कुल हब हो गया, हॉटस्पॉट हो गया अ, भूतों का, आत्माओं का, जिनों का, तो ऐसे कोई ऐसे एक्सपीरियंस आपने करा कि आपको जिन दिख गया या भूत दिख गया या कोई एंटिटी दिख गई?
हम्म, हम्म। नहीं, वहां नहीं दिखा, ठीक है, जिन मेरे को कहीं और दिखा।
आपने जिन देखा हुआ है?
हाँ देखा हुआ है, ठीक है, वो मैं बताता हूँ। मैंने कहा ना बचपन से ना एक तंत्रा और ब्लैक मैजिक और ये ऑकल्ट वर्ड ना मुझे बहुत अट्रैक्ट करता था। मेरे पिताजी एक तंत्र गुरु उनको मानते थे। He was not tantrik, my father, he was he was very senior government officer, but वो एक उनको मानते थे तो उनके पास जाते थे, तो अक्सर मैं उनके साथ चला जाता था। मैं कहा पापा लेकर चलो, लेकर चलो। मैंने बहुत चीज़ें देखी वहाँ पे। तो इट वाज लाइक अराउंड, उस समय ज्योतिष ज्योतिष कुछ नहीं था। मैं आपको उस समय बता रहा हूँ जब मैंने कॉलेज, जब मैं अपना कॉलेज एंटर ही किया था, ट्वेल्थ पास करके, हाँ कॉलेज एंटर ही किया था, जिन कहाँ देखा।
अच्छा। काफ़ी देर पुरानी बात है।
तो मेरा एक दोस्त था, वो मुस्लिम था, तो उसको अपनी प्यार मोहब्बत की कहानी हो गई थी उसकी।
हम्म।
हुँ।
तो उसने एक मुस्लिम प्रैक्टिशनर को पकड़ा, तो वो वहाँ पर जाना चाह रहा था। उसने मुझे बताया, शेयर किया, तो मैं उसके साथ हो लिया। मैंने कहा भाई मुझे भी ले चल, मुझे भी ले चल, मैं भी देखना चाहता हूँ क्या है क्या नहीं, मुझे भी इंटरेस्ट है देखने का।
हम्म।
कह रहा भाई तू देख डरेगा तो नहीं? मैंने कहा भाई डर वर छोड़, तू चलना, तू जा रहा तो मैं नहीं जा सकता।
हुँ।
चल लिया भाई फैंटेसी, चले वहाँ पे। तो वहाँ पे मैं उसके घर गया, बहुत ही रिमोट से एरिया में घर था, उसके साथ गया। तो उसका उसने अपने स्थान पे बैठा वो, उसने जी कहा कि ऐसे ऐसे जी मेरी गर्लफ्रेंड मुझे छोड़कर जा रही है और जो है क्यों छोड़कर जा रही है, ये सब वो सब जो भी उसके क्वेश्चंस थे।
हुँ।
तो मुझे नहीं चाह मैं नहीं चाहता वो मुझे छोड़कर जाए वो। तो उसने कहा ठीक है। तो उसने कहा कि वो जिन जिन को जो है उसने पोजेस मतलब पकड़ा हुआ था, उस जिन को वो बुलाता था अपने ऊपर, अपने शरीर पे बुलाता था वो बंदा। तो कह रहा मुझे जिन को बुलाना पड़ेगा, वो ही बताएगा कि क्या कहानी है, क्या हुआ है तेरे साथ और तेरे साथ। तो उसने एक्चुअली इसके अलावा भी एक दो प्रॉब्लम्स और शेयर की थी। तो कह रहा मुझे जिन को बुलाना पड़ेगा। हाँ ठीक है भाई बुला लो जी, और वो जो मांगेगा वो देना पड़ेगा फिर, ठीक है।
हम्म।
अब मैं आ तो गया <laughs> बैठ तो गया, वहाँ फटे फिर मेरी कि भाई यार कहाँ फंस गए,
हुँ। हुँ। हाँ।
जिनको बुला रहा है ये कर रहा है। मैं तो सोचा था कि कुछ ऐसी चीज़ देखूंगा, यहाँ तो मैंने कहा फिर भी अपने नर्व को कंट्रोल करके मैं बैठा रहा।
हुँ।
तो बहरहाल उसने क्या किया, उसने अपना सेटअप किया, उसने सबसे पहले बैठा और अगरबत्ती से उसने अपने आप को प्योरीफाई किया, ठीक है।
ओके।
अगरबत्ती से प्योरीफाई किया और अपनी चीज़ें पढ़ी, और उसके बाद उसने कहा कि कोई भी शोर बिल्कुल नहीं मचाएगा, चुप करके बैठना है दोनों को, हम दोनों को।
हुँ। अच्छा।
उसने बोला ये कौन है तेरे साथ? मैंने बोला ऐसे मेरा दोस्त है। मैं मेरा नाम वाम पूछा।
हाँ। हाँ।
कहता है बिल्कुल शांत होकर बैठना, ना चीखेगा कोई ना चिल्लाएगा कोई, और डरने का कुछ नहीं है, ठीक है, डरना मत।
वाह।
मैंने कहा अब भैया बैठ गए तो ठीक है जी, ओके जी।
बोली बात भी ऐसी बोली है, डरना मत।
और उम्र <laughs> उम्र भी कोई इतनी ज़्यादा थोड़ी थी यार, 19-20 साल की उम्र थी।
हुँ।
मैं कहा ठीक है जी, जो कह रहे हो कुछ नहीं, आवाज़ चूं भी नहीं करेंगे। अ, मैं मेरा फ्रेंड मेरा हाथ मेरा बैठा रहा आराम से, कोई बात नहीं। मे बी वो पहले आया होगा। भाई साहब उसने ऐसे करा अपने आप को पूरा प्यूरिफाई, सेंट वेंट लगाई उसकी जो अभिमंत्रित थी। उसके बाद उसने मतलब उकड़ू फॉल में बैठ गया, ऐसे पैर मोड़ कर, और उसने ऐसे पकड़ के करा। थोड़ी देर वो नॉर्मल ही रहा, मतलब कुछ पढ़ रहा होगा, कर रहा होगा।
हम्म।
थोड़ी देर बाद एकदम से ऐसे गर्दन से ढड़क करके सामने आया, ऐसे धड़क ऐसे करके बूम। उसके बाद उसने अपनी आंख खोली, आंख के काली काला हिस्सा नहीं था ये, ब्लैक कॉर्निया नहीं था, वो जा चुका था, इट्स टोटल वाइट।
अच्छा। पूरी अब रे!
और आवाज़ बदल गई उसकी, ऐसे कर रहा था, ऐसे ऐसे करके ना सर घुमा रहा था। और जो आवाज़ से वो बोल रहा था, क्यों बुलाया है मुझे यहाँ पे, क्या चाहता है तू? तो उसने पहले इंस्ट्रक्शंस दे दी थी कि भाई तुझे अपने सवाल पूछने हैं, मैं अब जिनको बुला रहा हूँ सारा काम करना उसी नहीं है, बताएगा वही सब, सवाल पूछ लियो अपने, बाद में मेरे से मत कहियो कि ये नहीं, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, मेरे को कुछ नहीं पता ना, मैं मेरे को होश रहेगी, ठीक है, जो पूछना है इससे पूछ ले, पूछ तुझे क्या पूछना है।
हम्म। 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 हम्म।
अब वो उसने अपने सवाल पूछने शुरू किए, तो उसने उसके जवाब देने स्टार्ट कर दिए, उसने उसको सारे क्वेरीज के आंसर दे दिए, ठीक है। मैं बैठ कर देख रहा हूँ भाई साहब, मैं सुट, मेरी तो आवाज़ बंद गले के अंदर, मैं बस उसको वॉच कर रहा हूँ, मतलब क्योंकि उसने बोला था चीखना चिल्लाना मत कुछ नहीं, तो मैं बस चुप करके बैठा हूँ। उस समय तो सिर्फ एक ही वर्ड याद आता था, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, मम्मी मम्मी मम्मी, ओम नमः शिवाय, कहाँ फंस गए। तो उसने सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए and can you believe he gave answers जो कि उसी को मालूम थे, ऐसी ऐसी चीज़ें बताई। उसके बाद उसने बोला, क्योंकि उसने बता रखी थी इंस्ट्रक्शन की पूछना तुझको क्या चाहिए, अब तुम इसके बदले तुम क्या चाहते हो, मतलब ऐसे करके जिन से। तो जिन ने कहा मुझे यहाँ जाकर इस दरगाह पे आलू की देग चढ़ानी पड़ेगी। और उस वो जो जिन था ना, वो मतलब डेंजरस जिन नहीं था, मुझे बाद में पता लगा, क्योंकि उससे ना खुशबू आ रही थी। जब वो आया था ना तो आसपास के माहौल में थोड़ी सी खुशबू, देखो डिफरेंट, ये तो आज मैं बहुत सारी चीज़ें जानता हूँ और मैं नॉलेज मुझे है इस बारे में, तो I know what the thing, there are different time. कोई आता है तो गंदी बदबू आती है जिसे खबीज कहते हैं, मतलब आपको इतनी गंदी स्मेल आएगी।
हम्म।
कोई आता है तो मिट्टी की सौंधी सौंधी खुशबू आती है, तो कहीं कईयों के अंदर से इत्रों की खुशबू आती है। तो उसने बोला यहाँ जाके ये आलू की देग इतने किलो की यहाँ चढ़ानी है मेरे पास उधर आके। तो उसने हाथ जोड़े, ने कहा ठीक है जी चढ़ा दूंगा। फिर उसके बाद वो एकदम से उसने कहा अब बहुत समय हो गया, अब मैं और नहीं रुक सकता, मैं जा रहा हूँ। उसने जि-, जैसे वो ऐसे था ना, एकदम से खड़ा पीछे गया, थोड़ी देर ऐसे ही रहा, और उसके बाद जब वो ऐसे आया ब्लैक वापस, ही वाज नॉर्मल।
बाप रे बाप! Real life experience.
और वो मैंने जो एक्सपीरियंस किया था वो चीज़।
तो विशाल जी, जैसे अब मतलब अब मैं आपसे कुछ अगर शॉर्ट में एक चीज़ अगर मैं जानना चाहूँ कि अब जैसे क्या होता है कि अगर मेरे को कोई अ, बताए कोई कहानी, तो ऑब्वियसली अब बिकॉज़ हमारा चैनल हम इस रिलेटेड podcast करते हैं, बड़े क्रेडिबल गेस्ट लेकर आते हैं, तो ऑडियंस का भी ऑब्वियसली भरोसा बनता है। आपकी आपके लिए सबसे, जैसे आपने बताया वो पहला एक्सपीरियंस वैसा था, ऐसा कौन सी चीज़ हुई जिसकी वजह से आपके अंदर एक भरोसा आ गया कि यार नहीं, ये जो ब्लैक मैजिक है, वशीकरण है, वो मेरे को खुद अपनी बॉडी में कुछ एक्सपीरियंस हुआ। जैसे कि किसी ने आपके ऊपर कुछ किसी तरह का कोई अटैक किया हो या आपको किसी तरह से हार्म पहुंचाने की कोशिश की हो, कुछ इस तरह का कुछ हुआ है कभी?
देखो, हार्म हार्म पहुंचाने के लिए कभी हुआ नहीं, क्योंकि अब इतने सम, समर्थ हो गए थे कि अपने आप को प्रोटेक्ट कर ले। लेकिन हाँ, ऐसा होता है कि when you are dealing with, अब क्या है, मैं अब इतने क्लाइंट्स फ़ोन करते हैं, कॉल करते हैं, एस्ट्रोलॉजी से लेकर वास्तु से लेकर कई लोग इनके शिकार हो रखे हैं जो पीड़ित हैं, तो उनकी हेल्प करने के लिए करते हैं। तो सर्टन हेल्प में के दौरान एक बार हो गया था मेरे साथ, तो मुझे बहुत ज़रूरत का झटका लगा था, अटैक भी हुआ था। मैं वीसी नहीं करता, वीडियो कॉल बहुत कम करता हूँ, ठीक है, उसकी वही वजह है। तो मेरे टांग के ऊपर अटैक हुआ था, राइट राइट लेग 2016
कब की बात है? कब? 16 अच्छा।
राइट लेग पे हुआ था और मेरी टांग का ऑपरेशन हो चुका है, ठीक है, और बहुत बुरी मेरी कटने वाली थी, बच गया मैं, ठीक है। कुछ भी डॉक्टर को समझ ही नहीं आया, मतलब मेरी लेग में पेन स्टार्ट हो गया था, झटका लगा था, मैं गिर गया, मतलब उस एनर्जी की पुश से मैं गिर गया था। और मेरी, क्योंकि रिमूव कर रहे थे, रिमूवल मैं नहीं कर रहा था, मेरी टीम कर रही थी, मैं प्रेजेंट था।
और उसने क्यों पुश किया आपको? अच्छा रिमूवल कर रहे थे आप? अच्छा। अच्छा।
तो वो झटका लगा तो मेरे जो है पंच हुआ और उसके बाद जो है मेरी लेग के अंदर सडन ना पेन स्टार्ट हो गया। तो एक दिन बाद, और मैं नॉर्मल था, पेन स्टार्ट हो गया और ऊपर से कुछ भी नहीं, लेग बिल्कुल ठीक, एक्सरे कराऊं कुछ नहीं, कुछ नहीं आ रहा है एक्सरे में, पेन बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अब मैं डॉक्टर को दिखाऊं मेरे पेन हो रहा है तो वो मुझको वही मेडिसिन पकड़ा दी, pain killers, Move type creams लगा लो।
हम्म।
मैं भाई लगा, मैंने लगा, लगा लो, लगा लो, लगा लो। अब क्या हुआ कि जब मुझे समझ में आ गई ना कि ये नहीं है, कुछ और है, तो मैंने उसके बाद जो है अपने हमारे जो मेरे साथी थे या मेरे साथ हैं, उन लोगों के साथ मैंने करके मैंने अपनी वो उतारा करवाया। उसके बाद मुझे पता लगा, विजिबल हुई बाद में वो चीज़, मेरे टांग के अंदर जो है पस पड़ गई थी, ऊपर से कुछ भी नहीं था, प्लेन था राघव लेग। कभी पस पड़ती है, फोड़ा होता है या कुछ चीज़ होता है तो आपका उभार आएगा
ऊपर दिखता है।
दिखेगा, ऑब्वियस सी
ना,
बिल्कुल आएगा।
बात है।
आपकी लेग फूलेगी या उभार आएगा। मेरी लेग प्लेन थी और वो मेरी थाई के पास वो पॉकेट बन गई थी अंदर पस की, और वो इतनी ज़्यादा हो गई थी कि फाइनली जब इसको इत, जो है जब डॉक्टरों ने डिटेक्ट किया तो तुरंत अल्ट्रासाउंड में डिटेक्ट हुई, तो उन्होंने कहा अरे ये तो ये क्या है क्या, मतलब पस की पॉकेट बनी हुई है और पस कोई छोटी मोटी भी नहीं है या फ्रूटी जितनी,
अच्छा।
मेरे को तुरंत बोला गया कि आप तुरंत अभी आपका ऑपरेशन करना पड़ेगा और हमें इसको रिमूव करना पड़ेगा। मैं उसी समय एडमिट हुआ, मैक्स में मेरा ऑपरेशन हुआ और होश में था मैं, क्योंकि मेरी लोअर बॉडी को ही उन्होंने
हम्म।
न्यूट्रलाइज किया था स्पाइनल इंजेक्शन लगा के।
हम्म। हम्म।
तो मैं सुन रहा था डॉक्टर्स उसमें उन्होंने उन्होंने फर्स्ट चीरा लगाया, जो सर्जन कर रहा था उसने चीरा लगाया, लेयर्स खोली, उसने अंदर जाके देखा, कह रहा अपने साथियों के साथ बात कर रहा है, कह रहा भैया क्या करा लिया ये क्या है? अंदर उसने शक किया, मेरी आधी से ज़्यादा मांसपेशियां वहाँ की निकालनी पड़ गई उसको। और उसके बाद उसने सिला भी नहीं मेरी टांग, कह रहा ऐसा है हम इसको सिल नहीं रहे हैं, सिलेंगे नहीं, और ऐसे ही छोड़ दिया कि इसको आपको हमें रोज़ ड्रेसिंग करनी पड़ेगी कि कहीं दोबारा ना हो जाए आपका ये इन्फेक्शन। लैब रिपोर्ट में भी भेज दिया सैंपल के लिए, टेस्ट करने के लिए कि ये क्या कौन सा बैक्टीरिया है, कौन सी चीज़ है, ये
है क्या पता नहीं चल रहा
हुँ,
है क्या, चला है कि ठीक है।
किसी को।
तो उसके बाद जो है <laughs> जब नेक्स्ट डे उन मेरी ड्रेसिंग करने के लिए मेरे रूम में नर्स आई, उसने जब मेरी टांग खोली, मैंने देखा, मैंने वो फोटोग्राफ मेरे पास होगी तो मैं शेयर करूंगा। मेरी टांग ना इतनी खुली पड़ी थी, नीचे दिख रहा था, इतना बड़ा होल था, मेरे को खुद दिख रहा था, मैं खुद देख कर देखा मैंने अंदर, और उसके अंदर तीन गॉज तो यूं ही घुस जाते थे ड्रेसिंग के अंदर, तीन मोटे मोटे गॉज पूरे खोलना भी, पट्टी जैसे खोल के बांधते हैं ना, वो गॉज ही अंदर चले जाते थे। और फिर मेरी लेग की ड्रेसिंग होती थी। और फिर वो जो है मेरी एक महीना तक मैं ड्रेसिंग करता रहा, बट एक महीना भी नहीं लगा होगा, but because of the mantras which I was doing it, वो मेरा इतनी जल्दी हील होने लगा और बिना किसी इन्फेक्शन, बिना टचवुड किसी चीज़ के वो फटाफट हील हुआ और वो जख्म भी भरा, सब कुछ हुआ। डॉक्टर्स रोज मेरी प्रोग्रेस देखते तो कहते थे बड़ी तेजी से
तो क्या क्या मंत्र थे बताओ ना?
वो कुछ ऐसे मंत्र है, दीक्षित मंत्र है, वो
अच्छा अच्छा वो दीक्षित मंत्र है।
ओके, ओके, दीक्षित मंत्र।
नहीं, हाँ ठीक है।
अगर कोई जनरल मंत्र अगर जैसे कोई किसी ऐसी सिचुएशन में हो जहाँ पर बहुत ज़्यादा ब्लैक मैजिक है और बहुत ज़्यादा एक नेगेटिव एनर्जी है, स्पिरिट है, तो वहाँ पर इंस्टेंटली अगर कुछ हेल्प चाहिए हो,
देखो सबसे जो मैंने आपको अभी शुरुआत में मंत्र बताया था ना, ओम नमो भगवते कालिकाय मम रक्षते मम रक्षते, ठीक है, और ये आप पढ़ो वहाँ पे, ठीक है। अगर आप देखो सबसे पहले इम्पोर्टेंट बातें क्या लोगों को समझनी है कि सुनसान एरियो में जो अब ट्रेंड्स चल रहे हैं ना, वेस्टर्न ट्रेंड्स चालू हो गए हैं, आप सुन सुनसान एरियोज में ना जब आप जा रहे हो, ठीक है, आप कई कई जगह ट्रेल, अब तो हाइकिंग शाइकिंग यहाँ भी शुरू हो गई है।
देखते हैं क्या है।
देखो उत्तराखंड से लेकर हर जगहों पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे है, हिमाचल उत्तराखंड में बहुत ज़्यादा डार्केस्ट एनर्जीज हैं यहाँ पे, और यहाँ के पहाड़ों में बहुत हैं। अगर आप कहीं जा रहे हो ना ऐसे, तो यूं उठ कर मुंह उठा कर मत चल दो, और परफ्यूम्स वर्फ्यूम्स लगा के मत जाओ, और इस मंत्र को जाप करके अपने आप को कवर करो।
ठीक है, आपको थोड़ी प्रोटेक्शन जरूर मिलेगी। और साथ ही साथ देखिए, अगर आप हॉरोस्कोप देखते ही पता लग जाता है कि किस इंसान, कौन सा इंसान जो है ना ब्लैक मैजिक के लिए वनरेबल है।
ओके।
मैं चार्ट खोलते ही मेरे को विद इन अ मिनट मैं बता देता हूँ कि तुम्हारे ऊपर अभिचार हुआ हुआ या नहीं हुआ हुआ। हॉरोस्कोप चिल्ला चिल्ला के बोलता है। जैसे आप दोनों हो फॉर एग्जाम्पल, अगर आप दोनों में से आपका चार्ट बहुत ज़्यादा दशा और आपका चार्ट वीक है, आपका चार्ट स्ट्रांग है, आप दोनों उस सेम एरिया से निकल रहे होगे तो ये बच जाएंगे, आपको वो चीज़ आके मिसाइल की तरह हिट कर सकती है। क्यों? क्योंकि आपका ऑरा उस प्लैनेट ने वैसे ही सूक्ष्म शरीर को वैसे ही कमजोर कर दिया
हम्म।
और वो एनर्जीज जो वहां पे रोटेट हो रही है। देखो मैं फंसा था, जो मैंने अपना इंसिडेंट बताया, मैं क्यों फंसा था, मेरी राहु की दशा चल रही थी,
ओके।
ओके।
मेरा ऑरा प्लैनेटरी वीक था उस समय, गोचर में भी राहु बहुत अष्टम राशि में गोचर कर रहे थे, ठीक है, अष्टम भाव राशि में, अष्टम भाव में मेरे, तो उस समय मैं बहुत ज्यादा वुनरेबल था
अच्छा।
हम्म।
और जब वो हुआ भी मेरे साथ तभी, लेकिन because I have a protection of Jupiter in my chart which is watching and sitting on Rahu, तो मैं बच गया।
हम्म।
ये भी डेस्टाइंड था मेरे चार्ट में कि मेरा जुपिटर इतना स्ट्रांगली वॉच कर रहा था, मेरा लग्न लॉर्ड बहुत स्ट्रांग है, तो मैं बच भी गया। मेरे साथ इंसिडेंट हुआ, मैं बच भी गया। ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि इंसिडेंट के बाद बच नहीं पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनके चार्ट्स में वो ताकत नहीं है, हमें एक्सटर्नली डालनी पड़ती है।
हम्म।
So these are the things which you have to take care. अगर हम कहीं जा भी रहे, कुछ कर रहे हैं, मंत्रों का जाप करो। देखो अगर आप डेली भी वैसे भी आपको कोई ना कोई एक मंत्रास जरूर एक ले लेना चाहिए यार। देखो चाहे आप राधे राधे जपो, चाहे आप नौ, मैं आपको ये नहीं कह रहा कि दीक्षित मंत्र लो, ओम नमः शिवाय का भी अगर आप जाप रोजाना कर रहे हो, या हनुमान जी को, मैं आपको यहाँ पे एक मंत्र बता रहा हूँ, मैक्सिमम लोग हनुमान जी का तांत्रिक मंत्र है, बहुत लोग बगर बजरंग बली के भक्त हैं, उन, उनसे बड़ा जागृत देवते तो है ही नहीं, वो तो अभी साक्षात मौजूद है पृथ्वी पर।
हम्म। जी।
ओम नमो हनुमंताय रुद्रात्मकाय होम फट,
इस मंत्र से क्या होगा?
ये प्रोटेक्शन है बहुत बड़ा
तो किसी को भी डर लग रहा है तो ये हनुमान जी का मंत्र बोल सकता है।
हनुमान जी का ये तांत्रिक मंत्र ही शुड. और अगर कोई ब्लैक मैजिक किसी को देखो, ब्लैक मैजिक की ना अलग अलग वैरायटी है, अगर आपके ऊपर बहुत बड़ा अभिचार हुआ हुआ है तो वो नॉर्मल इन मंत्र से नहीं जाएगा, वेरी ऑनेस्टली, ठीक है। उसके लिए यू नीड अ साधक, you need a person who is well equipped, who is well trained, जिसने साधनाएं कर रखी है, जिसके पास है जो ये रिमूव कर सके, वही हटा सकते हैं।
हम्म।
अगर आपके ऊपर छोटी मोटी नेगेटिविटी है वो सब तो हट सकती है, ठीक है, मंत्र जाप करके या आप डेली भी करेंगे तो उससे हट सकती है, बट बड़ी बड़ी चीजें जो है ना वो नहीं हट पाएंगी।
अगर कई लोग मुझसे आज आज के टाइम में भी कंसल्टेशन में क्वेश्चन करते हैं कि हम तो ये मन ये जाप डेली करते हैं, हम तो मंदिर भी जाते हैं, ये होता है, फिर कैसे ऊपर पर ब्लैक एनर्जी कर सकती है? कर सकती है। ब्लैक एनर्जी का जो अब यहाँ पे I will come back to Kalua Masan, ठीक है?
हुँ।
कलुआ मसान का एक फॉर्म होता है जिसमें छोटे बच्चों को पकड़ लिया जाता है। जो छोटे बच्चे होते हैं ना, जो मर जाते हैं,
हम्म।
हुँ।
हमारे यहाँ पे क्या है, छोटे नौ साल से बच्चों का संस्कार नहीं करते ना, जमीन में दफनाते हैं या और छोटे होते हैं तो जल प्रवाह कर देते हैं बच्चों की देह को।
जी।
तो ऐसे बच्चे जो छोटे होते हैं ना, उन्हें ये तांत्रिक लोग उनको पकड़ लेते हैं। उन बच्चों के देह को एक्वायर भी कर सकते हैं, अगर उनके पास देह एक्वायर करने के बाद उसके बैठकर साधना करते हैं। और ये कच्चा कलुआ बोलते हैं, छोटा कलुआ बोलते हैं, वो शैतान, वो बच्चा जो है उसके अंदर इमेंस पावर है। उसकी पावर को आप इमेजिन नहीं कर सकते। एडल्ट से ज्यादा उस बच्चे के अंदर पावर है, क्योंकि उसकी पावर की कोई सीमा नहीं है। वो मंदिर में भी जा सकता है छोटा बच्चा, क्योंकि वो जो देखो हम सब किससे जुड़े हुए हैं, अपनी माता के जब गर्भ में होते हैं तो हम उस नाभ से जुड़े हुए हैं ना, नाल से जुड़े होते हैं।
हुँ।
वो नाल is actually Parabrahma connection, the connection with the divinity that is with Lord Vishnu. जब वो नेल नाभ काटी जाती है तो वो पार ब्रह्म से कनेक्शन जब आपका कटता है, जब आप बाहर आते हो तो आप अपनी श्वासों पे आते हो, तो जब रुदन होता है बच्चे का, तभी कहते हैं ना डॉक्टर्स क्या देखते हैं पहले, बच्चा रोना चाहिए।
हुँ।
वो रुदन क्या होता है? वो रुदन यही होता है। तो जब आप पार ब्रह्म का कनेक्शन काटते हो तो वो जो बच्चे ऐसे होते हैं जो अबॉर्ट हो जाते हैं सातवें आठवें महीने में या जो कम उम्र में मर जाते हैं, तो ये उनको ग्रैब करते हैं। और वो बच्चे के अंदर इमेंस पावर होती है। एक तो एक नटखटपना भी है उसके अंदर, उसकी शक्तियों में नटखटपना भी है, और वो इतनी स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि आपको मारने की कैपेसिटी रखता है, वो खत्म कर देगा वो आपको जान से, बाय डिफरेंट वेज।
अच्छा, ओके। बहुत ये चीज़ें लगता मतलब एक आपने बात बोली थी मुझे बड़ी वो सही लगी कि जब तक बीतती नहीं है ना तब तक इंसान एहसास नहीं कर सकता। इसलिए हमारा मकसद यही है इन podcast के ज़रिए हम सबको मैसेज दे सकें कि एक तो इन चीज़ों को लाइटली ना लें, मजाक के पर्पस में इन चीज़ों को ऐसे ही नहीं कि मज़े के लिए कहीं चले जाएं, और जब भी करें तो जैसे जो मंत्र हैं जैसे बताए जा रहे हैं उनका वो करें।
नहीं कर सकते।
तो अ, सर हम थोड़ा सा अब इस podcast को कंक्लूड करना चाहते हैं। कंक्लूड करने से पहले कुछ रेमेडीज़ सबको पसंद होती हैं कि घर में ये चीज़ें हो वो चीज़ें हो, तो हम दो चार टॉपिक्स बोलते हैं, मुझे लगता है जिससे कि ऑडियंस का भी फायदा होगा।
जी।
तो सर एक आप ही की वीडियो थी, आपने कहा कि कॉन्वलेक्सा का बाप है आपके पास, <laughs> सबको पैसा चाहिए, तो ये कॉन्वलेक्सा का बाप क्या है समझ नहीं आया थोड़ा,
हाँ जी, हाँ जी। अभी अभी रिसेंटली ही करा है वो, ठीक है, लेकिन उसको और बहुत वायरल भी है, बहुत लोगों ने उसको देखा, मिलियंस में।
है क्या, थोड़ा बताओ ना कॉन्वलेक्सा
अब मैं बताता हूँ, देखो कॉन्वलेक्सा तो एक वो है, इटालियन फोक शायर है, वर्ड है, जो कि इटालियन इटली वाले लोग।
हम्म हम्म हम्म।
देखो हमारे सनातन धर्म में इतनी सारी चीजें हैं जो हमें हमें अनएक्सप्लोर्ड है, ठीक है। आप फैंटेसाइज होते हो बहुत जल्दी, ऑडियंस हो जाती है। अब ठीक है, इंटरनेट का जमाना है, राहु का जमाना है, चीज़ें वायरल हो जाती हैं। तो मैंने उसमें जो बताया वो ये बताया कि कॉन्वलेक्सा तो आप सब कर रहे हो, चलो ठीक है, किसी को आ रहा है नहीं आ रहा है आप करो, मैं आपको उस उस फेथ पे आपके नहीं कर रहा। मैं आपको बोल रहा हूँ कि मैं जो प्रैक्टिस खुद कर रहा हूँ और मैं जो करवा रहा हूँ वो उससे भी स्ट्रॉन्ग एक चीज़ है। ये लक्ष्मी और कुबेर का मंत्र है, ओम धनाय नमः। ओम धनाय नमः, आप इसका जाप करो, या इसको और पावरफुल वे में करना हो तो ओम धनाय नमो नमः। और अगर इसको आपने कमल गट्टे की माला पे स्टार्ट कर दिया ना तो इसका रिजल्ट और स्ट्रॉन्ग आता है। फ्राइडे से आप कर सकते हो, और रिजल्ट लेने के लिए आपको इसको थोड़ा सा लंबे समय तक करना पड़ेगा। अब इसको मैं आप ये भी क्लियर कर दूं, कई लोगों के दिमाग में ये आता है कि भाई मतलब कॉन्वलेक्सा हो या कोई भी मंत्र हो, हम ये करने लग जाए तो एक काम करते हैं, अपना काम धंधा छोड़ते हैं और यही करने बैठ जाते हैं, फिर तो हमारे पर नोटों की बारिश होगी। Please try to understand the logic behind it. आप कर्म प्रधान है ये दुनिया, आप मृत्यु लोक में आए हो तो आप कर्म करने के लिए आए हो। शनि भी आपको, शनि को दसवां और ग्यारहवां घर दिया गया है कुंडली में, काल पुरुष की। भगवान विष्णु ने जो कुंडली बनाई है वो काल पुरुष कुंडली सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कुंडली है, और मैंने मैक्सिमम रेमेडीज वहीं से डिवाइस की है, मतलब ऐसी ऐसी चमत्कारी रेमेडीज। तो काल पुरुष का दसवां और ग्यारहवां घर शनि को दिया गया है। शनि कर्म के कारक हैं, कर्म के वो है, और उसका फल भी शनि देते हैं।
हम्म।
अब अगर आप जो है कहो कि मैं कॉन्वलेक्सा जप रहा हूँ या ओम धनाय नमः जप रहा हूँ, मैं काम धंधा छोड़ देता हूँ, मेरे पास पैसे आएंगे, ऐसे नहीं आएंगे ना। You have to do work. ये चीजें जो है
मंत्र बताया।
हम्म।
आपकी सहायता करती हैं उन चीजों को क्या करने में, आपकी मैनिफेस्टेशन में, सच बनाने में।
मैनिफेस्टेशन को सच बनाने में।
जब आप ये करते हो तो आपके, अगर आप जॉब करने जा रहे हो, आप सपोज ये मंत्रा का जॉब कर रहे हो तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी खुल जाएगी भाई,
हम्म।
हाँ।
आपकी जॉब लग जाएगी। अगर आप अपने काम में बिजनेस कर रहे हो तो जब आप ये मंत्रा जाप कर रहे हो तो आपको बिजनेस तो करना ही पड़ेगा, आपको ऑफिस जाना ही पड़ेगा, लेकिन आपको ऑर्डर वैल्यू बढ़ जाएगा।
हम्म, सही है।
This is how this works.
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
It is not like that कि मैं तो काम छोड़ देता हूँ, अब तो मैं यही जॉब करूंगा। So try to refrain from these you know thinking and comments, because ये मानसिकता खराब है। आप समझो हम क्या कहना चाह रहे हैं।
हम्म हम्म।
मैं तो बहुत इजीली लॉजिकल वे में एक्सप्लेन करता हूँ।
जी।
सर कुछ कॉमन क्वेश्चंस हैं, कुछ कॉमन क्वेरीज हैं, कुछ कॉमन रेमेडीज हैं जो लोग पाना चाहते हैं, और ये है जॉब से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड और व्यापार से रिलेटेड, ये मैक्सिमम हाईलाइटेड है।
हम्म।
तो इसके बारे में आपके पास कोई रेमेडीज?
कॉमन नहीं, बहुत स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग रेमेडीज है, छोटी चीज़ें हम बात नहीं करेंगे। आपके पास आपके ऑडियंस को कुछ ऐसा देकर जाएंगे आएंगे तो बढ़िया काम करें।
हम्म।
तो अगर मैं जॉब के लिए बात करूं कि अगर किसी की जॉब छूट गई है, लग नहीं रही है, ठीक है, काफ़ी ट्राई कर रहा है, जॉब नहीं लग रही है, तो उसके लिए बहुत शानदार रेमेडी। और ये सारी रेमेडी टेस्टेड है, मैंने बहुत साल रिसर्च करके ही मैं देता हूँ, ऐसे नहीं देता। तो इसमें यहाँ पे हम एक प्रोसेस आप लोगों को करना है, जिसकी जॉब नहीं लग रही उसको ये करना होगा। उसको चावल लेने, चावल को नॉर्मली देसी घी में भून लेना है, कच्चे चावलों को ही, पकाना नहीं है। कच्चे चावलों को देसी घी में भून के उसको मिक्सी में पाउडर बना ले, ठीक है, और उसके अंदर शक्कर डाल दे, गुड़ वाली शक्कर, ये मिला लें, एक मिक्सचर बना लें। और एक मंत्रा का जाप उनको करना है, ओम नमो नग्न चीटी महावीर हो पूरो मोरी आसा मो पूरो तोरी आसा, ठीक है। ये मंत्र मैं दे दूंगा, आप डाल देना। इस मंत्र को जपते जपते वो मिक्सचर को उसको कीड़े मकोड़ों चीजों को डालना है पार्क में जाके, सारे आसपास।
ओके, ठीक है।
और डेली उसको, इसकी कुछ सर्टन कंडीशंस हैं कि डेली करना है तो मॉर्निंग में करना है तो सेम टाइम पे रोज, मतलब थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है बट सेम टाइम पर जाकर वो डाले और 43 डेज करे। अगर जॉब इस दौरान तो मैक्सिमम लोगों की लग जा रही है, ठीक है, और अगर 43 डेज के अंदर अंदर जॉब लग गई तो भी उसे 43 डेज पूरे करने हैं। मान लो चौदहवें पंद्रहवें दिन लग गई या बीसवें दिन लग गई तो भी पूरे करने ही करने हैं।
ठीक, done, Done.
This is the best remedy.
बहुत बढ़िया। इसके बाद हम आए थे हेल्थ रिलेटेड पे, कभी कमर में दर्द होता है, हेल्थ इश्यूज रहते हैं, तो उसके लिए कोई उपाय?
हेल्थ में सबसे ज़्यादा जो कमर का पेन लोगों को बहुत है, ठीक है, मैक्सिमम लेडीज़ को भी है, तो कमर के दर्द के लिए मैं बहुत एक बढ़िया रेमेडी बताकर जा रहा हूँ। आपको करना क्या है, जिसको भी कमर में बहुत ज़्यादा दर्द है, स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम आ रही है, एक सुतली ले ले। सुतली को अपनी हाइट जितनी, जो भी पेशेंट है वो अपनी हाइट जितनी सुतली ले, और सुतली के एंड में उसको कागज़ की पुड़िया में कुछ चीज़ें डालनी है, जैसे पांच लौंग डालनी है और एक चुटकी भर काली सरसों, पीली सरसों और साथ में थोड़ी सी फिटकरी, ठीक है। ये चीज़ जो है बांध के उसकी एंड पे कागज़ की पुकड़ी पे बांध दे और इस सुतली को फिर सरसों के तेल में डुबो के किसी कील पे बांध दे, जैसे अपनी बाहर बैल्कनी वगैरह में घर से बाहर करना, तो बांध के नीचे से आग लगानी है उसको, नीचे एंड पे जहाँ कागज़ बंधा हुआ है।
ओके,
तो जब वो पूरा जलेगा, तिल तिल करके जलेगा, तो आपको ये लगातार सैटरडे के सैटरडे करना है। Do it for at least six Saturday and you will see the result.
बहुत बढ़िया।
सर लाइफ में ना कई लोग स्टक हो जाते हैं कि जैसे बस कुछ समझ नहीं आ रहा कहाँ जाएं लाइफ में, क्या करें, तो उनके लिए भी अगर कुछ रेमेडी।
हम्म।
देखो, जब आप स्टक हो जाओ, जब कुछ समझ नहीं आ रहा, कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा, जिंदगी ऐसे होती है ना, अंधेरा आ गया यार, अब मैं यहाँ से कहाँ जाऊँ, क्या करूँ, कोई आइडिया तो आए, that click my life. तो उस समय पे जब ऐसी सिचुएशन आ जाए तो एक चीज जाके तुरंत कराओ, एक लोटा लो कॉपर का, उसमें गुड़ भरो, लाल रंग के कपड़े से उसका मुंह बंद करो और किसी भी सुनसान वीरान जमीन पर जाके गड्ढा खोद के इसको दबा दो, बंद कर दो गड्ढे का, हाथ जोड़ो कि मेरी सारी परेशानियां और मेरे जो क्लाउडीनेस है मेरे माइंड में, मैं यहीं दफन करके जा रहा हूँ, अब मैं अपनी मुसीबतों से छुटकारा चाहता हूँ। ईश्वर का ध्यान रख के मैनिफेस्ट करें, do the remedies with manifestation and energy, only then it will work. ये नहीं कि अनमने मन से कुछ भी करके आ जाओ, नहीं, करके आओ, and then you will see the changes.
Okay.
You will start getting ideas, you will start getting suddenly open up हो जाता है।
विशाल जी, आज का जो podcast था ऑडियंस की तरफ से आपको बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you very much.
Thank you.